DIKSHA Utsav कार्यक्रम जो कि हरियाणा राज्य के सभी सरकारी व निजी विद्यालयों में कक्षा एक से लेकर कक्षा बारह तक के विद्यार्थियों के लिए आयोजित किया जा रहा है। इसकी अवधि जो है वो चौदह November से चौदह December तक है। आप विद्यालय स्तर पर इस कार्यक्रम को कैसे बेहद सफल बना सकते हैं, उससे संबंधित हम तीन बिंदुओं पर यहाँ चर्चा करेंगे और हमें पूरी उम्मीद है कि अगर हम उन तीन बिंदुओं पर कार्य करते हैं तो निश्चित तौर पर यह कार्यक्रम आपके विद्यालय में बेहद सफल होने वाला है। तो वो कौन से बिंदु हैं, आइए जान लेते हैं। DIKSHA Utsav कार्यक्रम के तीन महत्वपूर्ण बिंदु। पहला है, DIKSHA Utsav कार्यक्रम के बारे में आप पूर्ण जानकारी जुटाएं। दूसरा, DIKSHA Utsav कार्यक्रम संबंधित तीनों एक्टिविटीज के जो हैं वो लिंक प्राप्त करें। और तीसरा, एक्टिविटी जमा करने का गूगल फॉर्म लिंक प्राप्त करें। आइए इनको अब एक एक करके जान लेते हैं। DIKSHA Utsav कार्यक्रम के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी जुटाएं, वो कैसे हो सकता है? इसमें पहला है SCERT Haryana द्वारा जारी पत्र, पत्र संख्या भी हमने यहाँ लिख दी है। ये पत्र आपको प्राप्त हो चुका होगा। आप इस पत्र को डिटेल से पढ़ें और DIKSHA Utsav कार्यक्रम के बारे में पूर्ण जानकारी जुटा लें। दूसरा, उपरोक्त पत्र के साथ संलग्न एक्टिविटी स्टेप्स को भी ध्यान से पढ़ें। जब आप इस पत्र को देखेंगे तो इसके साथ एक्टिविटी स्टेप्स जो हैं वो भी संलग्न किए गए हैं। एक्टिविटी किस तरीके से की जानी है, आप वो भी जानकारी अच्छे तरीके से यहाँ ले लें। तीसरा, SCERT Haryana द्वारा जारी DIKSHA Utsav पोस्टर, एक पोस्टर भी जारी किया गया है। हम आगे आपको उसका सैंपल, उसको, उसकी तस्वीर भी दिखा देंगे, जो कि आपको व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त भी हो चुका होगा। उसको ध्यान से देखें और उसे समझ लें। चौथा, SCERT Haryana द्वारा की गई DIKSHA Utsav ओरिएंटेशन जो कि यूट्यूब पर हुई थी, उसका लिंक प्राप्त कर लें और पूरे ओरिएंटेशन को ध्यान से देखें और सुनें। पांचवा और अंतिम, उपरोक्त सभी से प्राप्त जानकारी के बावजूद आपने पत्र भी पढ़ लिया है, एक्टिविटी स्टेप्स भी देख लिए हैं, उत्सव पोस्टर भी देख लिया है और DIKSHA Utsav ओरिएंटेशन भी आपने सुन ली है, फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप अपने ब्लॉक के सक्षम सहयोगी या मेंटर जो कि बीआरपी या एबीआरसी होते हैं, आप उनसे संपर्क करें, आपको पूर्ण जानकारी मिल जाएगी। दूसरा, DIKSHA Utsav कार्यक्रम संबंधित तीनों एक्टिविटीज के लिंक प्राप्त करें। जैसा हमने आपको बताया है कि पत्र आपको दिया गया है, पत्र के साथ स्टेप्स भी जो हैं संलग्न हैं, तो आप पत्र के माध्यम से भी ये तीनों एक्टिविटी जो कि यहाँ मेंशन है, पोएट्री, आर्ट, स्टोरी टेलिंग, तो इनका लिंक भी वहाँ पर अवेलेबल है और क्यूआर कोड भी वहाँ पर दिए गए हैं। इसके साथ साथ SCERT द्वारा व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से टेक्स्ट फॉर्म में भी सभी तीनों एक्टिविटी के लिंक अवेलेबल हैं, आप वहां से भी प्राप्त कर सकते हैं। आप इस video से भी इन एक्टिविटीज़ के जो क्यूआर कोड जो हैं वो स्टॉप करके स्कैन कर सकते हैं। चौथा, SCERT Haryana द्वारा जारी DIKSHA Utsav कार्यक्रम के पोस्टर में तीनों गतिविधियों के लिंक उपलब्ध हैं। पोस्टर में, पोस्टर ओपन करें, पोस्टर में एक्टिविटी का नाम है आर्ट्स, पोएट्री और स्टोरी टेलिंग। आप उस नाम को क्लिक कीजिए और ये लिंक जो हैं अपने आप ओपन हो जाएंगे और बच्चे जो हैं वो तीनों एक्टिविटी को एक एक करके देख सकते हैं कि उस एक्टिविटी में उनको क्या करना है और किस तरीके से वो एक्टिविटी की गई है। तो आप ये तीनों लिंक जो है प्राप्त कर लें। तीसरा, एक्टिविटी जमा करने का गूगल फॉर्म लिंक प्राप्त करें। हमने कार्यक्रम को समझ भी लिया है, हमने वो एक्टिविटी देख भी ली है, अब स्टूडेंट को वो एक्टिविटी रीक्रिएट करनी है। तो रीक्रिएट करने के बाद वो SCERT तक कैसे पहुंचाएं, तो उसके लिए आपके पास SCERT DIKSHA Utsav कार्यक्रम का गूगल फॉर्म होना ज़रूरी है। तो इसमें आप देखें कि हमने यहाँ पर DIKSHA Utsav कार्यक्रम के लिए तैयार की गई अपनी एक्टिविटी की फ़ोटो और तस्वीर दोनों में से जो भी आप तैयार करते हैं बच्चों, उसको इस लिंक के, ये व्हाट्सएप पर अवेलेबल है, सबमिट your masterpiece here इस टाइटल के साथ इसको अटैच किया गया है। तो आप इसको प्राप्त कर लें और इसको क्लिक करके अपनी एक्टिविटी की फ़ोटो या video जो आपने बनाई है उसको आप जमा कर सकते हैं। हाँ, इसमें एक नोट भी है साथ में, क्या एक से अधिक प्रविष्टियां स्वीकार्य हैं। SCERT द्वारा ये विशेष रूप से लिखा गया है कि आप एक से अधिक गतिविधियों में भाग लेना चाहते हैं तो उन गतिविधियों के लिए या एक ही गतिविधि की अलग-अलग जो है आप एक्टिविटी करते हैं, आप चिड़ियाँ भी बनाते हैं, आप जो है मोर भी बनाते हैं या कोई और जो आप आर्ट बनाते हैं, तो दोबारा आपको गूगल फॉर्म लिंक ओपन करना होगा और उसको फिर सबमिट करना होगा। यानी कि एक से अधिक गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रत्येक प्रविष्टि के लिए आपको अलग-अलग गूगल फॉर्म भरना होगा। ये लिंक आपके सामने है, आप इसको अपने मोबाइल में टाइप भी कर सकते हैं, आप इसको व्हाट्सएप के माध्यम से भी अपने टीचर से या अपने स्कूल मुखिया से, अगर स्कूल में अभी तक उपलब्ध नहीं हो पाया है तो आप अपने संबंधित मेंटर से इसको प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा, विद्यार्थी DIKSHA Utsav कार्यक्रम के लिए तैयार की गई अपनी एक्टिविटी की फोटो या तस्वीर को DIKSHA Utsav पोस्टर में उपलब्ध सबमिट फॉर्म बटन, ये देखिए हमने फोटो लगाई हुई है, आप इसको क्लिक करेंगे तो ये ओपन नहीं होगा, ये पोस्टर में ही अवेलेबल है।
ये सबमिट फॉर्म लिंक, ये हमने सिर्फ आपको ये दिखाया है कि ये इस तरीके से पोस्टर में दिख रहा है DIKSHA Utsav कार्यक्रम जो कि SCERT द्वारा जारी किया गया है। तो आप इस बटन को भी उस पोस्टर में, उस पोस्टर में जो है इसको आप क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाता है और उसके माध्यम से भी आप अपनी फ़ोटो या जो video है आप उसको सबमिट कर सकते हैं। तीसरा, विद्यार्थी DIKSHA Utsav कार्यक्रम के लिए तैयार की गई अपनी एक्टिविटी की फ़ोटो या video जो है वो DIKSHA Utsav पोस्टर में उपलब्ध क्यूआर कोड के माध्यम से भी जमा कर सकते हैं। ये क्यूआर कोड भी अवेलेबल है पत्र के साथ भी और व्हाट्सएप पर भी। और अब यहाँ आप इस video को रोककर इसको भी स्कैन करके जो है अपना गूगल फॉर्म भर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना तीनों मेन बिंदु जो हैं, जैसा कि हमने आपको बताया है कि आपके पास गूगल फॉर्म होना चाहिए। हम वापस जाते हैं ये वाली कि सबसे पहले आपको कार्यक्रम की जानकारी पूरी होनी चाहिए, उसके बाद आप कौन सी एक्टिविटी हैं उनको देखने के लिए आपके पास उन तीनों एक्टिविटी के लिंक होने चाहिए, और तीसरा, जब आपने एक्टिविटी देख ली है, समझ ली है और अपनी एक्टिविटी करके आपने video या फोटो बना ली है तो आप उसके लिए उसको कैसे जमा करेंगे SCERT को, तो उसके लिए गूगल फॉर्म होना भी ज़रूरी है। तो ये तीनों बिंदु विशेष तौर पर विद्यालय ध्यान रखे और एक साथ जब ये तीनों जानकारी आपके पास हो जाती हैं तो आपको इस कार्यक्रम में हिस्सेदारी करके अपने विद्यालय से ज़्यादा से ज़्यादा प्रविष्टियाँ गुणवत्ता के साथ जमा करने में कोई दिक्कत नहीं होगी और ये कार्यक्रम जो है आपके विद्यालय स्तर पर बेहद सफल होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।